नमस्कार दोस्तों, मैं हूं gaurav rana, आप सबका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel technical GR पे। दोस्तों देखिए, आज की video में बात करने वाला हूं कि यहाँ पर जैसे ही आप अपना चैनल मोनोटाइज करा लेते हो, यानी कि आप यूट्यूब का क्राइटेरिया कंप्लीट कर लोगे, चार हज़ार घंटे का वॉच टाइम और एक हज़ार सब्सक्राइबर, आप दोनों चीज़ जब कंप्लीट कर लोगे तो उसके बाद आपको अपने चैनल को अंडर रिव्यू भेजना होता है। ठीक है दोस्तों, तो एक हज़ार सब्सक्राइबर चार हज़ार घंटे का वॉच टाइम कंप्लीट होने के बाद आपका चैनल जैसे अंडर रिव्यू जाएगा तो वहाँ पर यदि आपका चैनल मोनोटाइज हो जाता है और आपके चैनल पर वहाँ पर कोई कमी निकल नहीं निकलती, जैसे कि आपके चैनल पर कोई कॉपीराइट स्ट्राइक तो नहीं है, कॉपीराइट क्लेम तो नहीं है, या फिर चैनल पर स्ट्राइक तो नहीं है, ये कुछ चीज़ ऐसी नहीं होगी, आपका चैनल बिल्कुल फ्रेश है और यूट्यूब की तरफ से मोनोटाइज हो चुका है। और यहाँ पर चैनल मोनोटाइज होने के बाद आपके पास मेल भी आ गया है यूट्यूब की तरफ से, उसमें कुछ ऐसा ही लिखा रहेगा कॉन्ग्रेचुलेसन कुछ करके, या फिर हिंदी में लिखा रहेगा कि आपका यूट्यूब पार्टनर प्रोग्राम के भागीदार बन चुके हैं और अब आप कमाई करने के लिए बिल्कुल तैयार हैं, ऐसा कुछ लिखा रहेगा तो, तो आपका चैनल मोनोटाइज हो चुका है। अब यहाँ पर देखिए दोस्तों, जो पुराने खिलाड़ी हैं, यानी कि मेरे भाई पुराने बड़े यूट्यूबर हैं, उन्हें तो मालूम है आगे क्या करना होता है, लेकिन जो नए हैं मैं उनके लिए ये चीज़ बता रहा हूँ दोस्तों, उनके पास मेल भी आ जाएगा और, और उनका चैनल मोनोटाइज भी हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए एक चीज़ मैं आपको बता दूँ, उनकी video pr ऐड नहीं आएंगे। क्यों नहीं आएंगे? क्योंकि यहाँ पर दोस्तों मोनोटाइज चैनल को मोनोटाइज होने के बाद आपको एक सेटिंग करनी पड़ती है, उसके बाद ही आपकी video pr ऐड आएंगे, वरना आपकी video pr ऐड नहीं आते हैं। हाँ, और ना ही आपकी video का आगे जो सिंबल आता है डॉलर का वो ग्रीन होगा। इतना जरूर होगा जब आपके पास मोनोटाइजेशन के लिए मेल आ जाएगा, आपका चैनल मोनोटाइज हो चुका है, तो आपकी सभी video का आगे डॉलर का सिंबल आपको देखने के लिए मिल जाएगा, लेकिन दोस्तों वो ब्लैक कलर का रहेगा, ग्रीन नहीं होगा। और जब तक ग्रीन नहीं होगा तो आपकी video pr ऐड नहीं आएंगे और आपका रेवेन्यू जनरेट नहीं होगा यहाँ पर। ठीक है दोस्तों, इतना तो आप समझ चुके हैं। अब यहाँ पर आप देख लीजिएगा आखिर वो सेटिंग आपको कैसे करनी है, कौन सी सेटिंग होती है जिसे करने के बाद ही आपकी video pr ऐड आएगा और आपको जो सिंबल है येलो कलर का डॉलर वाला, वो सॉरी ब्लैक कलर का वो डॉलर वाला जो सिंबल है वो ग्रीन होगा। तो उन सेटिंग को करने के बारे में आज मैंने video में बताने वाला हूं। दोस्तों video को आपको बिना स्किप के लास्ट तक देखते रहना है। दोस्तों आपको लेकर चलता हूं मोबाइल के होम स्क्रीन पर, वहीं से आपको करके दिखाता हूं कि आप सेटिंग किस तरह से करेंगे, किस तरह से आपके video पर जो है ऐड आने लगेंगे। और हाँ दोस्तों, यहाँ पर एक चीज़ बता दूँ, सेटिंग में दो तरह के ऑप्शन होते हैं, दोनों में आपको बताऊंगा कि आप अपनी video पर एक एक करके ऐड लगाना चाहते हैं, एक एक करके भी लगा सकते हैं, या फिर एक साथ सभी पर लगाना चाहते हैं तो एक साथ सभी पर भी लगा सकते हैं। तो आइए मोबाइल के होम स्क्रीन में चलते हैं और यहाँ पर चल के सब प्रैक्टिकली करके देख लेते हैं।
दोस्तों देखिए, मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि भले ही आपका चैनल मोनोटाइज हो चुका हो और आपके पास यूट्यूब की तरफ से मेल भी आ जाती है, congratulation your channel is monetize, यानी कि आप कमाई करने के लिए तैयार हैं, ऐसा कुछ लिखा जाएगा और आपका चैनल मोनोटाइज हो चुका है। आप जैसे अपनी video चलाएंगे तो आपकी video pr ऐड नहीं आएंगे, क्योंकि दोस्तों भले ही चैनल मोनोटाइज हो चुका हो तब उसके बाद भी आपको अपनी video पर एक सेटिंग जो है वो करनी पड़ती है, ऐड लगाने पड़ते हैं, तभी आपकी video pr ऐड शो होते हैं, वरना चैनल मोनोटाइज भले ही हो जाए लेकिन आपकी video pr ऐड नहीं आएंगे, तब तक आप ये सेटिंग नहीं करोगे। तो चलिए दोस्तों, आज बता देता हूँ आपको किस तरह से आपको पता लगेगा कि आपका चैनल मोनोटाइज हो चुका है और किस तरह से आप अपनी video pr ऐड लगाओगे। तो दोस्तों सबसे पहले आपको बताऊँगा कि आप एक एक करके video pr ऐड कैसे लगाओगे, यदि आप एक एक करके video pr ऐड लगाना चाहते हैं तो कैसे लगाओगे यदि। और फिर दोस्तों आपको दूसरी सेटिंग ये बताऊंगा कि आप चाहें तो मान लीजिएगा अपने आपके चैनल पर चाहे हज़ार video अपलोड है, चाहे कितनी भी है, और आप एक ही क्लिक में उन सभी पर एक साथ ऐड कैसे लगा सकते हैं वो भी बताऊंगा। चलिए दोस्तों ये मोबाइल के होम स्क्रीन में हूँ और यहाँ से आपको करके दिखा देता हूँ। तो सबसे पहले आपको मैं अपने वाइट स्टूडियो में ले चलता हूँ। आपको ही अपने फ़ोन के जो चैनल है उसके यूट्यूब स्टूडियो में चले जाना है। ठीक है दोस्तों, आप यूट्यूब स्टूडियो अपने फ़ोन का ओपन कर लेंगे। दोस्तों अब यहाँ पर आपको एक चीज़ मैं दिखा दूँ, ये देखिए आपको मेरी तीन video देख पा रही हैं यूट्यूब स्टूडियो में, तीनों पर देखिए एस बना हुआ है लेकिन वो ब्लैक है। तो इसका मतलब है कि मेरा चैनल मोनोटाइज तो हो चुका है लेकिन अभी video pr ऐड नहीं आए हैं, ना ही मैंने अभी वो सेटिंग की है। ठीक है, तो चलिए अब आप यहाँ पर नीचे व्यू मोर लिखा है, मैं व्यू मोर पर क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पर आप मेरी सारी video देख लीजिएगा। अब मेरी यहाँ पर सारी video आपको देखने के लिए मिल जाएंगी। सभी के सामने आपको डॉलर का सिंबल बना हुआ है। ठीक है दोस्तों, ये ऐसा बना हुआ होता है, ये डॉलर का सिंबल होता है, लेकिन अभी ये ब्लैक है, यहाँ पर ग्रीन नहीं हुआ है। ये जब मेरी video pr ऐड आने लगे तो ये ग्रीन हो जाएगा। तो अब आपको मैं एक video पहले करके दिखाता हूँ। जैसे मान लीजिएगा मेरी सेकंड नंबर video को ले लीजिएगा आप, दूसरे नंबर पर यह है यूट्यूब, इस पर तीन ग्यारह दो हज़ार बीस लिखा हुआ है। इस पर मैं ऐड लगा कर दिखाता हूँ आपको किस तरह से एक एक करके आप video pr ऐड लगाएंगे, फिर सभी पे एक साथ कैसे लगाएंगे वो बताऊँगा। तो चलिए दोस्तों इस पर हम क्लिक कर देते हैं दूसरे नंबर video पर। ठीक है दोस्तों, इस पर क्लिक करने के बाद आपको देखिए सबसे ऊपर ये पेन का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, अब यहाँ पर देखिए दोस्तों ऊपर आप देख पा रहे हैं बेसिक इन्फॉर्मेशन, मोनोटाइजेशन और एडवांस सेटिंग, यहाँ पर तीसरा ऑप्शन। तो आपको मोनोटाइजेशन वाला सेटिंग वाला ऑप्शन है दूसरे वाला, इस पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर देखिए दोस्तों मोनोटाइजेशन विथ ऐड, यहाँ पर देखिए मेरा ऑफ है, ये बंद मैंने कर रखा है, तो आपको इसे ओपन क्लिक करके इस तरह से कर देना है। ठीक है, तो जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर सारे ऐड आपको शो हो जाएंगे, आपको अपनी video पर कौन-कौन से ऐड लगाने हैं। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर आप सारे ही ऐड ओपन कर दीजिएगा। कभी यदि आपकी कोई video वायरल जाए तो उसे सी टी आर बढ़ने का खतरा रहता है, तो उस कंडीशन में आपको वहाँ पर उस video पर जिसका सी टी आर हाई जा रहा हो उसके सिर्फ स्किपेबल ऐड को ऑफ कर देना है यहाँ पर इस तरह से, वरना आपको सभी को ऑन रखना है। ऑन करने के बाद आपको सिंपली यहाँ से सेव कर देना है। ठीक है दोस्तों, ये देखिए अब ये सेव हो चुकी है। अब चलिए बैक करके देखते हैं। यहाँ से इस video पर मैंने लगा दिया है। और दोस्तों इसी तरह से आप किसी भी दूसरी video पर यहाँ से इसी तरह से ऐड लगा देंगे, आपके ऐड जो है वो शो होने लग जाएंगे। देखिए अब यहाँ पर वो आपको ऑन मिलेगा, मैं फिर से दिखा दूँ इस तरह से। देखिए अब ग्रीन हो चुका है यहाँ पर मेरे डॉलर वाला सिंबल, और ये देखिए monetization Enable है ना, यहाँ पर आप देख पा रहे हैं। और देखिए अब यहाँ पर आपको डॉलर का सिंबल भी ग्रीन आ गया है मेरा, आप देख पा रहे हैं। तो मेरी इस video pr ऐड स्टार्ट हो चुके हैं। ठीक है दोस्तों, चलिए अब आपको दिखाता हूँ कि आप एक साथ सभी video pr ऐड कैसे लगाएंगे। तो दोस्तों आपको मैं अपने चैनल में लेके चलता हूँ। आपको सबसे पहले क्या करना है, आपको क्रोम ब्राउज़र में जा करके और अपने चैनल पर चले जाना है। ठीक है दोस्तों, इस तरह से ये आपके चैनल का इंटरफेस होगा। ठीक है, अब यहाँ पर आपको क्या करना है, देखिए आप जो अपने चैनल का आइकन देख पा रहे हैं यहाँ पर राइट साइड में, ठीक है दोस्तों, ऊपर, तो इसके ऊपर आपको लिखा मिल जाएगा डिसमिस और उसके ठीक बराबर में लिखा जाएगा दोस्तों मोनोटाइज वीडियोज़, जहाँ पर मैंने एरो लगाया है ये वाला ऑप्शन, आप मोनोटाइज वीडियोज़ पर क्लिक करेंगे इस तरह से। ठीक है दोस्तों, समय ज़रूर लगेगा लेकिन दोस्तों आपको बारीकी से समझाने की पूरी पूरी कोशिश कर रहा हूँ मैं। काफ़ी ज़्यादा समय यहाँ पर इसको ओपन होने में लग चुका है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, तो अब देखिए यहाँ पर ये ओपन हो चुका है पेज हमारा। अब यहाँ पर देख लीजिएगा दोस्तों, यहाँ पर आपको दो ही ऑप्शन मिल जाएंगे जहाँ पर मैंने निशान लगा रखा है ये। तो इसमें दोस्तों लिखा है डिसाइड लेटर, पहले पर क्लिक हो रखा है तो आपको नीचे वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर ये दोस्तों लिखा हुआ है मोनोटाइज ऑल video now. ठीक है दोस्तों, आप इस पर क्लिक करेंगे मोनोटाइज ऑल video now पर। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे दोस्तों तो आपके सामने फिर ये एड जो हैं सारे शो हो रहे होंगे। ये पांच ऐड हैं तो आपको पांचों पर टिक लगा देना है। ठीक है दोस्तों, फिर किस किस टाइप के ऐड आपको देखने हैं, तो मेरा जो डिस्प्ले ऐड है इस पर टिक नहीं लग पा रहा है अभी, लेकिन चार overlay ad, sponsor card, skippable ad और नॉन स्किपेबल ऐड, इन चारों पर मेरा टिक लग चुका है। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर कोई सा बंद करना चाहते हो आप, अपना ऐड जो नहीं देखना चाहते हो, अपनी video पर दिखाना नहीं चाहते हो, आप उस पर अनटिक कर सकते हो। ठीक है दोस्तों, ये भी करने के बाद आपको नीचे लिखा हुआ मिल जाएगा right turn on and during video. ठीक है दोस्तों, तो आप इसको भी क्लिक कर देना है। और इस पर ये दोस्तों होते हैं मिड रोल ऐड। इसका मतलब क्या है दोस्तों, यदि आप इस पर क्लिक नहीं करोगे और आपकी जो video है थोड़ा बड़ी है, आठ मिनट से ज़्यादा बड़ी है, तो उस पर मिड रोल ऐड जो है वो नहीं लगेंगे। पहले क्या होता था, आपको मिड रोल ऐड बीच बीच में लगाने पड़ते थे, लेकिन यहाँ पर यूट्यूब ने अब ये ऑप्शन दे दिया है turn on ad during video, यानी कि जो आपकी video थोड़ी लंबी है ना, आठ मिनट से ज़्यादा की है, उस पर यदि आप इस ऑप्शन पर क्लिक कर दोगे तो ऑटोमेटिक यूट्यूब अपने हिसाब से ही उस पर बीच बीच में ऐड दिखाता रहेगा। पहले दस मिनट से ज़्यादा की video पर ऐड लगते थे, वो आपको लगाने पड़ते थे मिड रोल ऐड, इन्हें ही कहते हैं दोस्तों। लेकिन अब ये नया फीचर यहाँ पर जोड़ दिया गया है turn on ad during video. तो आपकी आठ मिनट से ज़्यादा video जो बड़ी होगी उस पर आप इसको भी क्लिक करके छोड़ दीजिएगा, जो भी इस साइज़ की video आपकी होगी ऑटोमेटिक सभी पर ऐड यहाँ पर लग जाएंगे, वो mid roll ad automatic YouTube अपनी तरफ से दिखा देगा। ठीक है दोस्तों, ये ऑप्शन वो है तो आपको इस पर टिक करके रखना है। और नीचे आपको ऑप्शन मिल जाएगा कैंसिल का और, और एक अप्लाई परफॉर्मेंस का, तो आपको अप्लाई परफॉर्मेंस पे यहाँ पर ओके कर देना है। जैसे आप अप्लाई परफॉर्मेंस पर ओके करेंगे तो दोस्तों अब यहाँ पर आप देख पा रहे हैं आपके जो ब्लैक डॉलर का जो सिंबल था ये सभी और ऑफ लिखा रहा था मोनेटाइजेशन के लिए, ये सभी ऑटोमेटिक ऑन हो जाएंगे और ये ग्रीन हो जाएंगे। जैसे मेरा सेकंड वाली video का आप देख पा रहे हैं ना, इस तरह से इन सब पे ऑन लिखा हुआ आ जाएगा। और जो जो ये सिंबल आप देख पा रहे हैं डॉलर वाला, ये सभी का ग्रीन हो जाएगा। तो दोस्तों इसी तरह से आप अपनी वीडियो पर ऐड लगा सकते हैं एक एक करके भी और एक साथ सभी पर भी।
तो आशा करता हूँ दोस्तों आपको आज हमारा video पसंद आया होगा। video पसंद आया हो तो video को लाइक share comments करना ना भूलें और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों मिलते हैं ऐसी अगले कोई नई video के साथ, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, जय हिंद।